भगवान को चढ़ती है chocolate. Alpuzha आपने मंदिर में श्रद्धालुओं को ईश्वर के चरणों में फूल, चंदन और फल चढ़ाते तो अक्सर देखा होगा, लेकिन क्या आपने कभी ऐसे मंदिर के बारे में सुना है जहां श्रद्धालु भगवान के चरणों में chocolate अर्पित करते हो? केरल का Thekkan Palani Balasubramaniyam मंदिर एक ऐसा ही मंदिर है जहां श्रद्धालु भगवान को chocolate चढ़ाते हैं और उन्हें पूजा के बाद prasad के रूप में भी chocolate ही दी जाती है। कस्बे के बाहरी इलाकों में सुब्रमण्यमपुरम में स्थित इस मंदिर में विराजमान भगवान को मंच मुर्गन के नाम से जाना जाता है। मंदिर के अधिकारियों ने बताया कि विभिन्न जाति, समुदाय और धर्म के लोग इस मुर्गा का आशीर्वाद पाने के लिए गत्ते के डिब्बों में chocolate लेकर मंदिर आते हैं। हालांकि किसी को इस बारे में नहीं पता कि chocolate अर्पित करने की परंपरा कब से और कैसे आरंभ हुई। मंदिर के प्रबंधक जी राधाकृष्णन ने कहा कि मंदिर में बाल मुर्गन की पूजा की जाती है। किसी ने सोचा होगा कि बाल मुर्गन को chocolate पसंद है और तभी से यह परंपरा आरंभ हुई होगी। उन्होंने बताया कि शुरुआत में बच्चे chocolate चढ़ाते थे, लेकिन अब सभी आयु के श्रद्धालु ऐसा करते हैं।